Hi guys welcome back to my channel. So आज हम फिर से खेलने वाले हैं माइनक्राफ्ट और लास्ट वाले वीडियो में आप सभी ने देखा होगा हम बनाने वाले थे अपना ENCHANTMENT ROOM। तो भाई उसके लिए सारी की सारी चीजें हमने यहाँ पे इकट्ठा कर ली थी। तो भाई वो वाला वीडियो आप लोगों ने देखा तो जल्दी से जाओ देख के आओ, क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा मजा आया था। तो भाई आज की इस वीडियो में हम अपना ENCHANTMENT ROOM बना ही देंगे। तो भाई मैं आपको बताता हूँ, ये वाला डिजाइन आप लोगों ने कहीं नहीं देखा होगा, मतलब सबसे अलग डिजाइन है यार, पूरे यूट्यूब पे छान मार लो वैसा डिजाइन मिलेगा नहीं। तो अभी इसको बनाने के लिए स्टार्ट करते हैं और अभी हमें कुछ टेंशन नहीं है क्योंकि भाई हमने सारी चीजें यहाँ पे ला के रख दी है पहले से। तो ये सब कुछ जो अभी मेन सामान है वो अपनी बैग में रख लेते हैं, मतलब अपनी इन्वेंट्री में, और जो बिना काम का है वो वापस ऊपर रख देते हो। और चीजें भाई बहुत ज्यादा लगने वाली है यहाँ पे। तो भाई बेसिकली अपना ENCHANTMENT ROOM ऐसा नीचे नहीं होने वाला है यार, हम बना रहे हैं मतलब थोड़ा सा अलग रहेगा, तो वो भी भाई पूरा हवे में रहेगा। तो उसके लिए हमें सबसे पहले थोड़ा सा हाइट पे जाना पड़ेगा। और ये जगह मैंने इसलिए चूज करी है क्योंकि अपने घर से थोड़े से पास में है और घर के सामने वो अच्छा भी नहीं लगता भाई, मतलब ये सब बीच में थोड़ा सा हवा में कुछ भी लटक रहा होता, तो इसकी वजह से हम थोड़ा साइड में कर रहे हैं तो अच्छा लगेगा यहाँ पे। और नहीं लगेगा तो तोड़ के दूसरी जगह बना देंगे यार, यहाँ पे थोड़ी ना भाई हमें कुछ पैसे वगैरह लगते हैं। तो यहाँ पे रख दिया हमने स्टोन और ये रहेगा अपना मिडिल स्टोन। चलो अभी चलते हैं, हमें ट्वेंटी ब्लॉक्स ऊपर जाना है, तीन। ऑल राइट गाइस, तो अभी हम ट्वेंटी ब्लॉक ऊपर आ चुके हैं। तो सबसे पहले अभी हमें बैठ जाना है नीचे और चारों तरफ से एक एक ब्लॉक बढ़ा देना है। ओके, तो ये अभी बीच का स्टोन है तो इसको तोड़ देते हैं, मतलब हमें समझ में आना चाहिए हमारा मिडिल कौन सा है। ओके, तो ये काम अपना अभी हो चुका है। तो अभी भाई हमें चारों साइड से एक ब्लॉक तो हमने लगा दिया है और पांच पांच ब्लॉक लगाने, मतलब छह छह की लाइन हो जाएगी। ओके, तो इतना बड़ा अपना ENCHANTMENT ROOM होगा। तो भाई ये पूरा ऐसा स्क्वायर नहीं होने वाला है, उसमें भी थोड़ा सा ट्विस्ट है, तो देखते जाओ बहुत ज्यादा मजा आए। तो ये मैं सारी की सारी लाइन अभी बढ़ा देता हूँ। ऑल राइट गाइस, तो सभी तरफ यहाँ पे मैंने छह छह ब्लॉक्स बढ़ा दिए और अभी हमें इनके साइड में भी दो दो ब्लॉक लगाने हैं, एक यहाँ पे, इसके बाद एक यहाँ। तो भाई ऐसे ही हमें और तीनों साइड भी करना है। यहाँ पे लगाते हैं एक ब्लॉक, इसके साइड में लगाएंगे एक ब्लॉक। ओके, तो गाइस सभी तरफ से हमने दो दो ब्लॉक्स बढ़ा दिए साइड में और अभी अपना डिजाइन स्टार्ट होगा, मतलब ऐसा जिगजैग जिगजैग लाइन वाला बनाएंगे हम, तो उसमें भी थोड़ा सा मतलब अलग चीज करने वाले हैं। ये देखो यहाँ पे हमने एक ब्लॉक लगाना है, उसके बाद इसके साइड में एक, उसके वापस आगे, और इसको तोड़ देना है और ये बाद में हम उठा लेंगे। ऐसे ही करते हैं, हमें जिगजैग लाइन पूरी करनी है। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमने एक लाइन तो यहाँ पे ज्वाइन कर ली है। इसका एंड भी भाई ये वाली लाइन को ज्वाइन होना चाहिए, तभी अपना डिजाइन कंप्लीट होगा। तो वापस हम, मैं आपको यहाँ पे करके दिखाता हूँ कैसे करना है। यहाँ पे हमने, यहाँ से हमने एक ब्लॉक से स्टार्ट किया इसी लाइन के साथ, के बाद यहाँ पे लगाना है। ऑल राइट, ये देखो अब ये इस लाइन के साथ ज्वाइन हो गया, तो ये बाकी का निकाल देते हैं। ऑल राइट, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमने आधा काम तो कंप्लीट कर दिया है और ये तो इसको थोड़ा सा सर्कल वाला शेप दे रहा है। अभी ये अभी हमें कंप्लीट करना है, तो ये मैं जल्दी से कंप्लीट कर देता हूँ। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पूरा सर्कल यहाँ पे रेडी हो चुका है और क्या ही लग रहा है यार, मतलब बहुत सही लग रहा है। तो यहाँ पे बीच में हम फिलहाल स्टोन लगा रहे हैं और बाद में उसे हम ग्लास से रिप्लेस कर देंगे और उसका मैं एक शॉर्ट वीडियो बना के डालूंगा, तो वो जरूर देखना, क्योंकि भाई ग्लास के साथ ये अलग ही लगेगा। बट फिलहाल अपने पास ग्लास नहीं है तो हम यहाँ पे स्टोन ही लगा रहे हैं। तो अभी यहाँ पे हम शुरू करते हैं अपना स्टोन लगाने का। ऑल राइट गाइस, तो फाइनली हमने सारा का सारा स्टोन यहाँ पे भर दिया है और ये देखो सामने अपने सनराइज हो रहा है भाई। और भाई हमें रात लग गई है पूरा कंप्लीट करने में। और इसके बाद अभी हमें यहाँ पे डिजाइन बनाना है, उसीलिए भाई मैंने यहाँ पे सारी की सारी चीजें लाई है। तो वो सबसे पहले निकालते हैं। ये देखो ये अभी सबसे काम में आने वाला। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं भाई ये बुक शेल्फ हमारे यहाँ पे वॉल का काम करने वाले हैं। और भाई यहाँ पे दो गलत रख दिए तो वो तोड़े तो भाई मुझे बुक वापस मिल गए, तो वो नीचे जाके हम कन्वर्ट कर लेंगे, वो कोई दिक्कत नहीं। ओके तो तीन का हमने यहाँ पे फिलहाल वॉल बनाया। अभी यहाँ पे भी हम वापस से तीन का वॉल बना देते हैं, मतलब तीन ब्लॉक्स का ऊपर भी और साइड में भी। ओके तो भाई सभी तरफ मैंने यहाँ पे ये बुक शेल्फ खड़े कर दिए है। और अभी मतलब ये थोड़ा सा फुद्दू लग रहा होगा बट बाद में बहुत सही लगने वाला है। और ये देखो भाई इनके बॉर्डर पे मैं लगाने वाला हूँ अपना ऑब्सिडियन, बट यहाँ पे हमें बहुत सोच समझ के ऑब्सिडियन लगाना है क्योंकि भाई इसको तोड़ने में आधा दिन लग जाएगा फिर हमें। और हमारे डायमंड की पिकेक्स भी नीचे रह गई है, तो ये भी हमें तीन तीन लगाना है। अभी वापस से यहाँ पे भी हमें लगाना। ओके ऑल राइट गाइस, तो सभी तरफ से हमने ये भी लगा दिया है। और अभी इनके बीच में हम लगाएंगे अपना कोबाल्ट स्टोन बॉर्डर पे। और भाई फिर अपना ENCHANTMENT ROOM 70% तो कंप्लीट हो जाएगा। और भाई उसके बाद हमें सबसे मेन चीज बनानी पड़ेगी अपना ENCHANTMENT table. वो नहीं होगा तो ENCHANTMENT ROOM का क्या फायदा भाई। ऑल राइट गाइस, तो सभी तरफ से हमने इसको भर दिया है और अभी थोड़ा सा अच्छा लग रहा है ये। ये भाई और भी अच्छा लगता है अगर यहाँ पे हम बीच में ग्लास लगाते तो भाई बहुत ही सही लुक आती, बट भाई ग्लास नहीं है अपने पास फिलहाल के लिए, क्योंकि मुझे अभी समझ में आ गया कि ये इतना अच्छा भी नहीं लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे भी कोबाल्ट स्टोन नीचे भी कोबाल्ट स्टोन, तो थोड़ा सा बकवास लग रहा है ये। बाद में इसे चेंज कर देंगे। और ये वाला डिजाइन आप लोग कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। इसकी जगह हम दूसरे भी ब्लॉक यूज कर सकते थे, बट अपने पास फिलहाल इतने अच्छे ब्लॉक्स नहीं कोई कोबाल्ट डीप स्लेट वगैरह से, तो भाई यही अच्छा लगा मुझे और कम लगने वाले थे इसलिए मैंने ये बनाए, वरना तो भाई मैं क्या ही बनाता इनको। और अभी हम यहाँ पे बनाने वाले इसकी छत। तो भाई छत बनाने के लिए सबसे पहले हम इनकी बॉर्डर कंप्लीट करेंगे तो ये थोड़ा सा अच्छा लगेगा, तो ये ऐसा कंप्लीट करते जाएंगे हम। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सभी तरफ से मैंने ये बॉर्डर भी कर दी है और छत हम फिलहाल के लिए नहीं बना रहे हैं, देखते हैं क्योंकि यहाँ पे हम बीच में जो अपना प्लान है भाई ENCHANTMENT table का, उसके बाद हमें छत बनानी पड़ेगी क्योंकि वो दिक्कत दे सकता है। मतलब आप लोग अभी समझेंगे नहीं, बट मैं आपको दिखाता हूँ हम क्या करने वाले हैं। तो ENCHANTMENT table के लिए भाई हमें क्राफ्टिंग टेबल लगेगा और वो अपना नीचे रह गया। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये तोड़ के अभी हम फिलहाल अंदर आए भाई, क्योंकि यहाँ पे बीच में हमें जाने आने का रास्ता ही बनाना है, तो वो सारे के सारे स्टोन मुझे हटाने पड़े। तो भाई यही वाला है सेंटर, इसके ऊपर, इसके ऊपर हमें बनाना है अपना ENCHANTMENT table. उसके लिए भाई मैं ढेर सारा यहाँ पे वुड लेके आ गया हूँ ना, वुड से हम बनाएंगे अपना क्राफ्टिंग टेबल। ओके, और यहाँ पे हमें बनाना है भाई अपना ENCHANTMENT table, सबसे मेन चीज। तो उसके लिए दो डायमंड हमें चाहिए, उसके बाद ऑब्सिडियन और एक रखनी है हमें book. All right guys, तो फाइनली अपना ENCHANTMENT table यहाँ पे बन चुका है, जो भाई सबसे मेन चीज थी अपनी। ओके, तो भाई इसके ऊपर हमें रखना है और एक स्टोन, और फिर हम भी जाएंगे इसके ऊपर और यहाँ पे हमें बनाना है भाई अपना enchantment table. All right guys, तो फाइनली ये स्टार्ट हो गया मतलब, बट इसमें अभी एनर्जीज वगैरह नहीं आ रही, एक बार देख लेते। एफिशिएंसी वन हमें मिल रही है। ये देखो भाई ऐसे हमें पावर्स वगैरह मिलती है, बट इसकी पावर्स हम और भी बढ़ा सकते हैं और चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें बुक्स वगैरह लगेंगी, बुक शेल्फ, तो वो हम यहाँ पे उनको कनेक्ट करने वाले, तो उसके लिए और इसके बाद लगेगा यहाँ पे एक बुक शेल्फ। ओके, तो ये ऐसा, ओके तो भाई ऐसा पूरा हमें बुक शेल्फ से कवर कर देना इसको एक एक ब्लॉक छोड़ के, मतलब एक बीच में एक ब्लॉक का डिस्टेंस रख के। बुक शेल्फ अपने खत्म हो गए भाई, अपने बहुत ज्यादा बुक शेल्फ टूटे हैं तो वो भी हमें जोड़ने पड़ेंगे। बट यार अभी वुड की कमी हो जाएगी यहाँ पे वापस से। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं भाई फाइनली मेरे पास जितना भी वुड था मैं सारा का सारा यहाँ पे लेके आया भाई, क्योंकि अभी अपना काम रुकना ही नहीं चाहिए यार। काला पीला नीला जो भी कलर का वुड था मैं सारा लेके आया, ये बना के ही रहेंगे भाई अपना ENCHANTMENT ROOM। तो इसके लिए यहाँ पे नीचे हमने ये वाला वुड लगा दिया, ऊपर लगा देते वुड। ओके तो अभी अच्छे खासे बन जाएंगे, आठ ही बने। ओके कोई दिक्कत नहीं, अपने पास पहले से भी थोड़े बहुत थे, इसको अभी पूरा कंप्लीट कर देते हैं। ऑल राइट गाइस, तो फाइनली ये कंप्लीट हो चुका है। और ये देखो ये अभी इससे पावर खींचेगा और फिर अपने जो भी अपने पास होगी चीजें उनको पावर देगा और बहुत सही सही पावर मिलती है यार इससे। ये देखो भाई अभी इफिशियंसी 2 दे रहा है, इफिशियंसी 5 तक दे रहा है, मतलब कितना सही चीज है। और ये देखो भाई, इसलिए मैं बोल रहा था कि हम अपनी छत नहीं बना सकते, क्योंकि मुझे अंदाजा नहीं था कि ये कैसा होगा मतलब। ओके तो ये वाला क्राफ्टिंग टेबल भी हमने हटा दिया और ये भी हम बंद कर देते हैं, ये तोड़ देते हैं सबसे पहले। तो यहाँ से सबसे पहले हम लगाते हैं अपने बुक शेल्फ। ओके तो भाई बहुत ही सही लग रहा है। और भाई सबसे मेन चीज ये मैंने दो ब्लॉक ऊपर इसीलिए रखा है क्योंकि मुझे सेंटर से ही एंट्री करना था। और ये देखो यहाँ से अभी अपनी एंट्री होगी, तो नीचे चल के देखते हैं भाई क्या हो रहा है क्या नहीं। ऑल राइट, तो मैंने जैसा सोचा था भाई बिल्कुल वैसा हुआ। ये देखो बिल्कुल इसके बीच में हमारा वाटर आया है। ऑल राइट गाइस, तो वापस से हम अपने इस वाले ENCHANTMENT ROOM में आ चुके हैं और इसके अंदर भाई बहुत सारी चीजें करनी है अभी। ये तो भाई बहुत ज्यादा सिंपल सा लग रहा है अभी। तो इसके अंदर हम यहाँ पे चेस्ट वगैरह रख देंगे। तो यहाँ पे मैं एक एक चेस्ट रख देता हूँ जिसके अंदर हम लैपिस रखेंगे, और लैपिस अपने पास फिलहाल इतना ज्यादा नहीं है। तो भाई एक बार अपने कैसल के अंदर से देख लेते हैं कैसा लगता है कैसा नहीं, तो जल्दी से चलते हैं भाई। ओके तो भाई अपने बेडरूम में हम आ चुके हैं और यहाँ से देखो भाई वाह, मतलब क्या लग रहा है ये। और इसका एक भाई शेडर्स में भी मैं शॉर्ट वीडियो डालूंगा, वो भी आप लोग जरूर देखना, क्योंकि शेडर्स में तो भाई हर एक चीज माइनक्राफ्ट की बहुत सही लगती है। तो ये तो भाई क्या ही लगने वाला है, किसी चीज को भाई एन्चेंट भी करेंगे तो उसका भी एक शॉर्ट डालेंगे, मतलब शॉर्ट ही शॉर्ट आएंगे भाई अभी। और वो शॉर्ट वीडियो देखना भूलना मत, क्योंकि वो भी हम बहुत ही सही बनाते हैं। तो भाई ये ENCHANTMENT ROOM मैंने इतने ऊपर इसलिए बनाया क्योंकि ये ENCHANTMENT ROOM है यार, मतलब यहाँ पे थोड़ी सी चीजें जादुई चीजें होती है, क्योंकि अपने आर्मर वगैरह में एक अलग पावर वगैरह हमें मिल जाती है। तो भाई ये एक जादुई रूम होने वाला है, तो वो ऐसा मतलब सिंपल नीचे रखता तो भाई अच्छा नहीं लगता ना, इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा हवा में रखा और इसके अंदर जाने का अपना रूट भी बहुत सही है। तो आज की इस वीडियो में इतने ही गाइस। अगर आपको ये वाला ENCHANTMENT ROOM और ये वाला वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। ये भाई मतलब सबसे अलग आइडिया है और ऐसा मुझे नहीं लगता किसी ने बनाया होगा, और बनाया होगा तो भाई मुझे जरूर बताना क्योंकि ये मेरा खुद का है। तो चलिए गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then good bye.